दोस्तों, मिष्टान्न फूड्स लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग आज 18 अप्रैल 2022 को अभी कुछ ही देर पहले हुई है और इस मीटिंग में Q4 के रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है और इसके साथ साथ बोनस इशू की अप्रूवल भी मिल गई है। तो मैं पहले आपको इसके बोनस इशू के बारे में बताऊंगा और उसके बाद मैं इसके Q4 के रिजल्ट के बारे में भी बताऊंगा। तो आपका इस वीडियो को पूरा देखना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, ये कंपनी प्रीमियम बासमती राइस के बिजनेस में इंगेज्ड है और ये कंपनी सिर्फ बीएसई में लिस्टेड है। और आपको मैं एक ख़ास बात बता दूं कि ये एक टी ग्रुप का शेयर है, तो आप इस शेयर को खरीद कर सेम डे नहीं बेच सकते हैं, आपको इस शेयर की डिलीवरी लेनी होगी। और इस शेयर का करंट मार्केट प्राइस लगभग अट्ठाईस रुपये के आसपास है। कंपनी ने अपने इस बोनस इशू का रेशियो वन इस टू वन रखा है। इसका मतलब अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के एक शेयर है तो कंपनी आपको उस एक शेयर के बदले एक और बोनस शेयर देगी। तो रिकॉर्ड डेट पर आपके पास जितने भी शेयर हैं, कंपनी आपको उतने और शेयर बोनस शेयर की तरह देगी। एक्स बोनस होते ही इस शेयर का प्राइस एक्स बोनस से पहले की प्राइस का आधा हो जाएगा। कंपनी अगर फंड की कमी के कारण अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड नहीं दे पाती है तो शेयर होल्डर्स को रिवॉर्ड करने के लिए कंपनी बोनस इशू करती है। कंपनी इस बोनस इशू में 50 करोड़ इक्विटी शेयर्स इशू करने वाली है। कंपनी ने इस बोनस इशू की रिकॉर्ड डेट अभी फिक्स नहीं की है। इस बोनस इशू की अप्रूवल शेयर होल्डर से लेनी बाकी है। कंपनी ने यह भी बताया है कि कंपनी बोनस शेयर्स को अपने शेयर होल्डर्स के डीमेट अकाउंट में दो महीने के अंदर अंदर क्रेडिट कर देगी। ये इस कंपनी के Q4 का फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं। Q4 में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन एक सौ तिरपन करोड़ सैंतालीस लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये एक सौ सैंतालीस करोड़ अड़सठ लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये एक सौ पाँच करोड़ अट्ठारह लाख था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर यहाँ लगभग छियालीस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग चार परसेंट बढ़ा है। Q4 में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू एक सौ तिरपन करोड़ सैंतालीस लाख है, जो Q3 में ये एक सौ सैंतालीस करोड़ अड़सठ लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये एक सौ पाँच करोड़ तेईस लाख था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर यह लगभग छियालीस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर यह लगभग चार परसेंट बढ़ा है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट तेरह करोड़ पंद्रह लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये आठ करोड़ पाँच लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये मात्र बत्तीस लाख के आसपास था। तो ईयर ऑन ईयर इसमें चार हज़ार 31% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये तिरसठ परसेंट बढ़ा है। Q4 में इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर 26 पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर यानी Q3 में ये 16 पैसे था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये मात्र एक पैसे था। EPS में ईयर ऑन ईयर 2500 परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग बासठ परसेंट बढ़ा है। Q4 में इस कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 14.5 परसेंट है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 8.6 परसेंट था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये 1.7 परसेंट था। तो आप देखिए operating profit margin year on year और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर कितना ज़्यादा बढ़ा है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट मार्जिन 8.6 परसेंट है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 5.5 परसेंट था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये 0.3 परसेंट था। तो आप देखिए नेट प्रॉफिट मार्जिन में भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस में कितनी अच्छी बढ़त है। तो आपने देख लिया इस कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, पैट और ईपीएस, इन तीनों में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बहुत अच्छी बढ़त है। और इस कंपनी का मार्जिन मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और नेट प्रॉफिट मार्जिन, इन दोनों में ही बहुत ही ज़्यादा सुधार हो रहा है। तो मुझे इस कंपनी का रिजल्ट बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।